कर्तव्यों का उल्लंघन है, क्योंकि ये सबसे ज्यादा ये कृत्य जो देखे जा रहे हैं वहां देखे जा रहे हैं जो वर्तमान में केंद्र में जो सरकार है, भाजपा सरकार है, जहां जिन राज्यों में भाजपा सरकार नहीं है उन राज्यों में ही इस टाइप के राज्यपाल और मुख्यमंत्री के बीच विवाद देखे जा रहे हैं, जिसमें राज्यपाल निरंतर रूप से या तो सत्र आयोजित नहीं कर रहे हैं या फिर सत्र आयोजित भी कर रहे हैं तो वहां पर जो बिल पारित करने के लिए भेजे जाते हैं उन्हें लंबे समय के लिए रिजर्व रख लिया जाता है। बेचारी राज्य सरकारें क्या कह रही है, राज्य सरकारें जाके है सुप्रीम कोर्ट पर याचिका दायर करती दायर करती हैं और याचिकाओं पर सुनवाई होती है कभी कभार, और फिर भी राज्यपाल से बोला जाता है भाई साहब आप थोड़े नरमी रखें और आपका संवैधानिक कर्तव्यों का पालन करें। लेकिन मुद्दा इतना ही नहीं है, क्या क्या वर्तमान सरकार। नमस्कार दोस्तों, आपने इतिहास के दो चार पन्ने जरूर पलटे होंगे और उन पन्नों में यह जरूर पढ़ा होगा कि इतिहास में कोई भी राजा, कोई भी शासक या कोई भी विदेशी आक्रमणकारी आक्रमण करने आया और किसी राज्य पर कब्जा किया और कब्जा करने के बाद वहां पर उसने अपना वजीर नियुक्त किया ताकि वो उस राज्य की कार्य प्रणाली को बाधित कर सके, उस राज्य के विकास को बाधित कर सके। उसे सिर्फ मतलब होता था उसके कर प्रशासन से कर प्राप्त करना और राज्य की कार्य प्रणाली को बाधित करना। कहीं ना कहीं इतिहास में आपने देखा होगा तैमूर लंग से लेकर अलाउद्दीन खिलजी तक, जिन्होंने जहां पर आक्रमण किया वहां पर अपना एक वजीर निश्चित रूप से नियुक्त किया, लेकिन वजीर की भूमिका वर्तमान में राज्यपाल निभा रहे हैं। इसलिए क्योंकि मैं इसलिए ये इसलिए ये बोल रहा हूं क्योंकि राज्यपाल इसलिए निभा रहे हैं क्योंकि राज्यपाल वर्तमान के राज्यपालों का रवैया ऐसा देखा जा रहा है जहां पर वर्तमान सरकार जो केंद्र में सरकार है वो जिन राज्यों में सरकार नहीं है वहां पर राज्यपाल अपनी टांग अड़ा रहे हैं और उस सरकार को, उस राज्य सरकार को अपने कार्यों को करने में बाधा पहुंचा रहे हैं। कहीं ना कहीं उनके बिलों को या तो रख लिया जाता है या फिर शस्त्र नहीं बुलाया जाता है। मैं अपने हिसाब से कोई बात नहीं करता, आपने न्यूज प्रिंट या पेपरों में ये निश्चित रूप से पढ़ा होगा वर्तमान में केरल राज्य का विवाद, जिसमें जो वहां के सीएम है या वहां की सरकार है वो राज्यपाल को लगातार दो साल के अंतर्गत आठ बिल दे चुकी है, जिनमें से बड़ी मुश्किल से उनने एक बिल पारित किया है और बाकी सात बिल को उन्होंने राष्ट्रपति के पास भेज दिया है। राष्ट्रपति के भेजने के बाद राष्ट्रपति जी ने भी मुश्किल से एक बिल पारित किया है, बाकी के बिल अभी भी रिजर्व है। इससे कहीं ना कहीं क्या हो रहा है कि वहां की सरकार की कार्यप्रणाली बाधित हो रही है और विकास में बाधा उत्पन्न हो रही है। यही एक उदाहरण नहीं है, और भी उदाहरण देखो। आप वर्तमान में दिल्ली का हाल देख सकते हो जहां पर उपराज्यपाल होते हैं है ना। राज्यपालों की भूमिका भी जानेंगे, लेकिन जान लेते हैं क्या विवाद है। आप केजरीवाल को देख सकते हो और राज्यपाल को देख सकते हो, वहां पर दोनों के बीच में कंट्रोवर्सी चलती रहती है। एक तरफ बेचारे केजरीवाल कोई बिल लेके आते हैं और राज्यपाल या तो दबा कर रख लेते हैं या फिर क्या करते हैं, राष्ट्रपति के पास भेज देते हैं, क्योंकि जेबी वीटो का प्रयोग कर सकते हैं। भाई आप पश्चिम बंगाल सरकार में देख सकते हो, लगातार वहां भी ऐसा ही चलता है कि राज्यपाल को लेकर लगातार शिकायतें की जाती है कि राज्यपाल कार्य नहीं करने दे रहा है। कभी सुप्रीम कोर्ट जाते हैं बेचारी राज्य सरकार, कहीं ना कहीं जाते रहते हैं। भाई आप देख सकते हो तेलंगाना सरकार देख सकते हो, तेलंगाना सरकार में भी यही सारी चीजें चल रही हैं। भाई पंजाब सरकार ले लो, पंजाब सरकार में भी यही चल रहा है कि राज्यपाल से बोला जाता है भाई सब सत्र आयोजन कर लो, बजट सत्र आयोजन आयोजन कर लो, कोई सा संसद सत्र आयोजन कर लो, लेकिन राज्यपाल एक ही रिस्पॉन्स ही नहीं देता, राज्यपाल अपनी मर्जी से काम करने लगे। तो फिर सीएमओ की क्या जरूरत पड़ गई, सीएम किसी राज्य में बनाना ही नहीं चाहिए हम लोगों को। फिर आप देख सकते हो राजस्थान सरकार, ये राजस्थान वो वाली सरकार जब अशोक गहलोत कांग्रेस के मुख्यमंत्री थे तब आप वहां की स्थिति देख सकते थे, जो राज्यपाल थे उस समय के वो लगातार उनके या तो सत्र आयोजित नहीं कर रहे थे या बिल पास नहीं कर रहे थे। ये सभी समस्याएं उन राज्यों में खासकर देखी जा रही है वर्तमान में जहां पर वर्तमान सरकार काबिज नहीं है, जहां पर जो केंद्र सरकार है वर्तमान में, केंद्र में जो सत्ता पक्ष है उसकी सरकार जिन राज्यों में नहीं है वहां पर यह स्थिति देखी जा रही है। वहीं पर क्यों स्थिति देखी जा रही है, यह सबसे बड़ा मुद्दा वर्तमान में बना हुआ है। लेकिन अपन ये देखते हैं, हम लोग ये जानने की कोशिश करते हैं कि भाई साहब राज्यपाल की भूमिका होती क्या है, कि राज्यपाल इतना बड़ा अधिकारी है या इतना बड़ा संवैधानिक पद है जो किसी भी बिल को पारित नहीं कर रहा है या फिर पारित भी कर रहा है तो फिर किस बिल को कितने टाइम तक रख सकता है, थोड़ा बहुत जान लेते हैं राज्यपाल के बारे में। राज्यपाल की शक्ति का कर्तव्य होता है कि राज्यपाल भाई साहब कुल कुछ नहीं है, संविधान में सिर्फ इतना बोला गया है कि राज्यपाल जो है वो वहां की मंत्री परिषद के हिसाब से कार्य करेगा और कर्तव्यों का निर्वहन करेगा। आर्टिकल एक सौ तिरपन के तहत आर्टिकल एक सौ तिरपन यह बोलता है कि भाई साहब जो राज्यपाल होता है, राज्यपाल की नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा, सॉरी, राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और ये केंद्र सरकार का एक प्रकार का एजेंट होता है और एजेंट के रूप में कार्य करता है। ये अपनी दोहरी भूमिका में दोहरी भूमिका निभाता है। ये एक संवैधानिक पद है और राज्य और केंद्र के बीच कड़ी होती है। आप समझ गए हो राज्यपाल, राज्यपाल का क्या क्या काम है, कर्तव्य देख लो आगे। आर्टिकल एक सौ चौहत्तर, आर्टिकल एक सौ तिरपन सीधा ये बोल रहा है कि राज्यपाल की कर्तव्य क्या है और सत्र बुला पा रहा है कि नहीं बुला पा रहा है। आर्टिकल एक सौ चौहत्तर ये बोलता है कि राज्यपाल निश्चित समय व स्थान पर सत्र बुला सकता है, है ना। और इसके अलावा लेकिन वर्तमान में क्या चल रहा है कि संसद में सत्र बुलाने की शक्ति राज्यपाल के विवेक, विवेक पर निर्भर करती है, उनके विवेक पर निर्भर करती है कि वो बुला पा रहा है कि नहीं बुला पा रहा है। लेकिन ये सब क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं ये सब जाकर आर्टिकल 200 का उल्लंघन कैसे कर रहा है कि राज्य सरकार द्वारा पारित विधेयक को कानून बनने के लिए राज्यपाल की सहमति जरूरी है। लेकिन राज्यपाल क्या कर सकता है, राज्यपाल राज्यपाल के पास होते हैं चार विकल्प। वो सहमति दे सकता है, नहीं दे सकता, वो अपने पास रिजर्व रख सकता है, मतलब जेबी वीटो का प्रयोग कर सकता है, या फिर वो राष्ट्रपति के पास भेज सकता है अनिश्चित समय के लिए। मतलब अगर वो जेबी वीटो का प्रयोग कर रहा है तो भी आप उससे बात नहीं कर सकते, और राष्ट्रपति के पास भी उसने कोई विधेयक अगर भेज दिया कि आप इस पर विचार कर लो, तो भी उसके ऊपर कोई लाचन नहीं लगाया जा सकता या कोई उंगली नहीं उठाई जा सकती। ये सबसे बड़ा डिफॉल्ट है। क्योंकि क्यों डिफॉल्ट है? क्योंकि कभी भी इसकी निश्चित अवधि का जिक्र नहीं है। निश्चित निश्चित अवधि का जिक्र नहीं होने के कारण क्या हो रहा है कि जो सरकार होती है उसकी कार्यप्रणाली निरंतर रूप से बाधित होती है, क्योंकि अगर सरकार समय पर कार्य नहीं कर पाएगी तो निश्चित रूप से उसकी कार्यप्रणाली बाधित होगी, है ना। लेकिन वर्तमान में राज्यपाल खुद राज्यपाल ना रहकर किसी के हाथ की कठपुतली है, क्योंकि वर्तमान में जो सर्वे सर्वा बैठे हैं उन्होंने कहीं ना कहीं उन्हें ये, हालांकि संविधान के तहत उन्होंने ये आदेश नहीं दे सकते, लेकिन उन्होंने क्या किया कि अपनी शक्ति का दुरुपयोग करते हुए राज्यपालों को कहीं ना कहीं ये शक्ति प्रदान कर दी कि भाई साहब आप अपनी मर्जी से काम करो, हम है ना बचाने वाले। तो कहीं ना कहीं जो दूसरी जगह सरकारें हैं वो बेचारी बाधित हो रही है, अपने विकास के कार्य भी नहीं कर पा रही। अगर कोई राज्य सरकार, ठीक है राज्यपाल की अपन बात मान लेते हैं कि राज्यपाल कर सकते हैं, राज्यपाल किसी बिल को अपने पास रिजर्व रख सकते हैं, राज्यपाल राष्ट्रपति के पास भी भेज सकते हैं, लेकिन अगर कोई राज्य सरकार ऐसा बिल पारित करे जो संवैधानिक प्रावधानों को उल्लंघन करे, या फिर ऐसा कोई बिल जो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के प्रावधानों का उल्लंघन करे या उन्हें चुनौती दे, या, या भारत सरकार का भारत सरकार के किसी राज्य क्षेत्र में उसके कार्य क्षेत्र में दखल अंदाजी करे, या किसी और राज्य के लिए वो कानून बना रहा है, तो ऐसा वो कानून कानून नहीं बना सकते, उसमें राज राज्यपाल दखल अंदाजी दे सकता है ना। राज्य सरकार कोई हक नहीं है, मतलब अगर इस टाइप के हक नहीं है। दूसरी बात, सत्र बुझा सकता है, सत्र का आयोजन कर सकता है, उसका कर्तव्य, लेकिन ऐसा लगता है सत्र तो बुला नहीं रहा है, सत्र का आयोजन भी नहीं कर रहा है कि भाई साहब तुम तो है ना अपनी कार्यप्रणाली को बाधित कर लो पूर्ण रूप से, हम तो खुद सीएम है, क्योंकि अपने अब आने वाले समय में सीमो जो सीएम बनते हैं उनकी तो जरूरत ही नहीं पड़ने वाली, क्योंकि राज्यपाल खुद ही इतनी तानाशाही दिखा रहे हैं किसी के कहने पर, किसी तानाशाही या दादागिरी के कहने पर कि भाई साहब हम खुद ही राज, हम खुद ही सीएम हो गए, हम तो हम कोई भी कार्य नहीं करने देंगे।
कार्य प्रणाली ये देखो <clears throat> सारी चीजें, लेकिन ये सब चल रहा है कहीं ना कहीं ये संवैधानिक नियमों का, कर्तव्यों का उल्लंघन है, क्योंकि ये सबसे ज्यादा ये कृत्य जो देखे जा रहे हैं, वहां देखे जा रहे हैं, जो वर्तमान में केंद्र में जो सरकार है, भाजपा सरकार है, जहां जिन राज्यों में भाजपा सरकार नहीं है उन राज्यों में ही इस टाइप के राज्यपाल और मुख्यमंत्री के बीच विवाद देखे जा रहे हैं, जिसमें राज्यपाल निरंतर रूप से या तो सत्र आयोजित नहीं कर रहे हैं या फिर सत्र आयोजित भी कर रहे हैं तो वहां पर जो बिल पारित करने के लिए भेजे जाते हैं उन्हें लंबे समय के लिए रिजर्व रख लिया जाता है। बेचारी राज्य सरकारें क्या कह रही है, राज्य सरकारें जाके है सुप्रीम कोर्ट पर याचिका दायर करती दायर करती हैं और याचिकाओं पर सुनवाई होती है कभी कभार, और फिर भी राज्यपाल से बोला जाता है भाई साहब आप थोड़े नरमी रखें और आपका संवैधानिक कर्तव्यों का पालन करें। लेकिन मुद्दा इतना ही नहीं है, क्या क्या वर्तमान सरकार ये चाहती है कि जहां पर उनकी सरकार काबिज नहीं है वहां पर विकास को पूरी तरह से बाधित कर दे, ताकि आने वाले समय में जनता ये समझे कि इस सरकार ने तो कार्य नहीं किया, हमारी सरकार फिर आ जाए। आप किसी भी सरकार के सीएम को जेल में डलवा दो और फिर वहां पर राष्ट्रपति शासन लगाने की कोशिश करो ताकि पूरा राज्य का कारोबार किसके हाथ में चले जाए, राज्यपाल राज्यपाल के थ्रू राष्ट्रपति के हाथों में चला जाए, कुल मिला के आपके हाथों में आ जाए। क्या आप ऐसा चाहते हैं? ये तो कहीं ना कहीं निस्संग रूप से एक टाइप की दादागिरी या तानाशाही हो रही है, जहां पर आप विपक्ष को बिल्कुल ही कार्य नहीं करने दे रहा है, किसी के खाते सील कर रहा है, किसी को जेल में बंद कर रहा है, या वहां पर जेल में या खाते सील नहीं कर पा रहे हैं तो राज्यपाल के द्वारा आप उनके कार्यों को बाधित कर रहे हैं ताकि वो अपने राज्यों का विकास ही ना कर पाए। ये तो कहीं ना कहीं सरेआम एक टाइप की तानाशाही या दादागिरी हो रही है। तो ये कब तक चलेगी पता नहीं, लेकिन भारत की जनता जब जागेगी तब ये शायद खत्म हो सकती है, क्योंकि विपक्ष तो वैसे भी कमजोर हो गया। अब विपक्ष के रूप में भारत की जनता या युवा को ही आना पड़ेगा और अपने वोट का अधिकार बताना पड़ेगा कि वोट में कितनी ताकत होती है। ये मैंने कहता कि वर्तमान सरकार को आप बिल्कुल सत्ता से सत्ताहीन कर दो, मैं ये बिल्कुल नहीं चाहता, लेकिन आप वर्तमान सरकार को बनाए रखो, काबिज रखो, लेकिन साथ में विपक्ष को इतना भी मजबूत रखो कि ताकि विपक्ष वर्तमान सरकार के कार्यों पर, कार्य प्रणालियों पर, विचारधारा पर थोड़ा बहुत अंकुश लगा सके, ताकि वो वर्तमान जो दूसरी दूसरे राज्यों में दूसरी सरकारें उनके कार्य प्रणाली बाधित ना हो और सुचारू रूप से कार्य प्रणाली चलती रहे, ताकि युवा बेरोजगार ना बचे, किसान आंदोलन ना करे। तो यही रिक्वेस्ट है। बाकी जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं एक नई वीडियो।